नमस्तार दोस्तों मैं राहूल आपका बहुत पस्ता आप आप जे टिक्निकां स्थेत आई चलिए शूर करते हैं आज की टिक्निक्ट तो आज की जो पैले टेक्निस और वह तो सकते हैं लॉंच जी हाँ एस्टिसी यू अल्ट्रा एकिस कॉर्वरी को हो सकता है लॉंच चाहिए लॉंच इसके इस प्रेसिक्शन की बात करें तो आपको 5.5 इंज की बुल-एष्डी दिस्प्ले देखी गई है लिग गई गोड्यकला ग्रास 5 का प्रोटिक्शन दिया गया है इसमें सेकंडरी दिस्प्ले भी दिगिया है जिहां नोटिफिक्शन बार के लिए इस देख सकते हैं और इसमें क्वालपॉंग का स्नैप्रेगन का 821 चिप्सेट दिया गया है जहां 821 चिप्सेट दिया गया है इसमें 4GB RAM हो सकता है इसके इंटरनल में पूरी 64GB दी गई है जिसे आप माइक्रोटिकर दोड़ा 120GB तक बढ़ा सकते हैं जिहां 120GB तक बढ़ा सकत इसके प्राइसिंग हो सकती है जुक्त काफी हायर जैसे के कहा था कि 57 ने कहा था छाइन बूंष नहीं करेगा और US प्रचेर ऐसे में तो या है वाला समाटफोन फो या मशनले Eng अई कॉल गार्च होल नवार्च रहता है तो दिखिते ने कीस पोन गारता रहता है वैसे सוש्क प्रिसमें पीमानें तो सारे ठीक टाग है, प्राइसिंग थोड़ा सा हाई है दोस्तों, अच्छिन एडिस 30-32 होता तो फिर ठीक होता और बैटरी थोड़ा हाई होता आज जानते हैं, कम बजेट वाले स्मार्टोन में भी 4000 इमिच बैटरी ने रही है, तो बैटरी भी अगर 3000 कि जाएगा 4000 इं 5000 इमिच रही होता तो और भी बिटर होता है, सांसर गालेक्सी A3, A5 और A7 2017 वर्शन जल्दी भारत के लाँच हो चुकता है, जहां 2017 का वर्शन A3, A5 और A7 जल्दी भारत के लाँच हो चुकता है, स्पेस्क्रिक्शन की मार्ट करें तो आपको A7 और A5 में एक ही स्पेस्टिक्शन देखने को भी जाएंगी क्योंकि खाली स्प्रेंट साइस की फोरे डिफरेंट रहेंगी, जैसे कि आपको A7 में आपको 5.7 ही डिस्प्रे देखने को पूलेगी, फुल एच्डी की सिपड़ा बड़ा डिस्प्रे रहेंगी, 1.9 लिगार्श ओक्ता लिगार्श और वाइफाय के सपोट मिलेगा, 4G, UG, LTE की सपोट मिलेगा, और अगर बात करें जो से अपको एफ प्र जेखने के पाइफ की इस ते देखने को ही डिस्प्रेंट गोही है, वी सुप्रेंट प्र देखने हो की, 1.9 लिगार्श ओक्ता को फुल्सीजर होगा, सबसे आखरी में Samsung Galaxy A3 आता है 50 डिस्प्ले साइज बहुत ही कम गई है 4.7 की दी गई है और फोन में 1.6 GHz अप्टकोर गोस्केसर दिया गया है 2GB की RAM 16GB की इसमें कम गया है दोस्तों और इसमें 256GB की RAM की गई है तो इसमें 256GB तक आप से इसमें 296GB एक पड़ा बर है 30 mm square camera गया गया, 1 mm square camera गया तो इसमें केमरा की दोस्तों कमी गया भोड सकता है इसके प्राइसिंग भी कम हो और फोन की बैटरी की माने तो दोस्तो 2350 इन एक की बैटरी दी गई है 6.0 जो अधार ये मांशमेल उपर चलेगा ये भी मांशमेल उपर दिया गया है हाला कि Samsung के pricing कम तो नहीं होते हैं एक अच्छे खासे pricing में Samsung का फोर जोच करते है क्योंकि आलवेस Samsung का good name एक बना होगा रहा है Samsung के फोर तो दिखते हैं Nokia 3110 हाला कि आपने सुना ही होगा अच्छी बात है क्योंकि Nokia 3110 बहुत है अगर यह आता है फोन तो मैं जरूर से जरूर कर आप इसका रिव्यू जडून करूंगा तो प्लीज आप मेरे चैनल को आपकर सब्सक्राइब कर लिजिए गा और इस description की बात करें तो इसने आपको 1.5 इंच की डिस्पले देखने को मि का मतलब stand-wise mode लेगा तो अछी बात है इसमें आपको 8GB की इंटर्नल स्टोरेज मिलेगी तो इंटर्नल स्टोरेज भी इसमें आपको 8GB की मिलेगा है अला कि यह फोन अगर Android में आता है तो बहुत ही अच्छा होगा क्रिकि Android में आने से इसमें बहुत फिचर्स मिलेगे इसमे ॹप 149 UZ में इसकी pricing होगी और अगर बात को दोस्टो इस pricing में this इसको फीचर सब्सक्राइब मोगी का support या जाएगा तो काफी-काफी अच्छा होगा क्या भूले क्वोल्प दोस्तो अगर ये भीक धीं कर देता है तो हश्रा फल्डिकेगा बात था unfortunately जो पहले नहीं की पिखें से उससे ज्यादा इसके ये फोन मार्केट पे चलेगा वैसे नुक्या कमबैक कर रहा है ये फोन के नाम से ही नुक्या पिखेगा और दोस्कों अगर 4G व्यूर्टी का भी संपूर दिया जाएगा इसमें तो बहुत अच्छा होगा HTC X10 की प्राइसिंग और तस्वीरों का यहां कुछ फुलासा हुआ है जैसे कि आप तस्वीरों में देख सकते हैं कुछ की इस प्रकार के HTC One X10 होगा और स्पेसिजिसम की बात कर देशनें आपको 5.5H की Full HD की डिस्प्ले देखने को मिलेगी MediaTek का प्रोसेसर देखने को मिले और 3GB की RAM होगा इंटर्नल पतीजिन के स्टोड़े होगा 16.3MP का रियर कैमरा होगा पता नहीं क्योंकि यह लोग मी MediaTek के प्रोसेसर में लगाते हैं कि यूज करते हैं अरे यार 1X10 HTC एक अच्छा ब्रेंड है इसमें कब सब स्नैप्डागन का 420 30 की चिपसेट ही दे देते या फिर 625 का चिपसेट दे लेते तो काफी हद तक बहुत अच्छा फून हो जाता पर इसकी प्राइसिंग के साफ से दोस्तों पीके न दिया गया है कुछ जमा नहीं पीवी HDC में अब क्या बुलें और आपको सेल्थी कैमरा के लिए 5 या पिक्सल की कैमा दिया गया है और यह देता और क्या बूले इन्होंने बहुत इससे पहले जो भी हैंडशेट थे एक स्टेन था एक सुनाइन हो यह तो उसमें आपको स्नेप्रेगन को प्रोसेसर देख को पिज़ा था इसमें पीटे लिए चोड़ी इस परबड़ी को लॉंच किया जा सकता है और Mb5C ने में प्रोसेसर को पीट कर सकता है लुट का अपना प्रोसेसर करे बीट हीरा दो इसे एक साथ प्रोसेसर बिर्दिया में के साथ पर पाइंद को पते अच्छा निकल गए अगर स्नेप्रेगन प्रोसेसर आ अने लागे तो sawmy ke phone एक बहुत अच्छे phone मार्केट में होजाएंगे इसको बीट कर बाना बहुत ही पूस्किल हो जाएगा त्योंकि जैसे के या हाला कही रहाता है Samsung का अपना processor, Huawei का अपना processor है पर उन processor कुछ खास नहीं कर पाता है gaming बोली है, video बोली है, आपके quality के बोली है केश्या स्वाद्ट को भारत ने लांच किया है 15 पेश्या सुधा आपको मिलेगी 15 पैंकों के नाम बताते हैं आपको एक्समस्ट वे रोड था बैंक ऑफ इंडिया चिटी उनाइटेड देड्ड बैंक लिबिटेल्ट इन 15 बैंकों में आपको यह सुविदा मिलेगी आपको करना सिर्फ यह होगा, आपको भारत QR गोर्ड डाउनलोड करना पड़ेगा, उसके बाद 15 बैंकों में से किसी भी में भी खाता आपका होना जरूरी है, आपके पास स्मार्टफोन भी होना चाहिए, जिस पर आप संबंदित बैंक का भारत QR गोर्ड डाउनलोड कर सके, आपके पास अगर क्रेडिट कार्ड या डेविट कार्ड या प्रिपेट कार्ड होना तो ही आप इस एप का ब्याबार कर सकते हैं, यह QR पोर्ड एपको एंड्रोड आइफोन और विड़्ोज वर्शन के लिए अबलेबल, तो अच्छी बात है QR पोर्ड जल्दी से जल्दी आपके डाउंडोड कीजिए, इसको फोलिए, अपना कार्ड नमर दीजिए और आप एक्टिवेट होगे, इससे कि आपको कार्ड लेंके ज़रूने के ज़रूद ने, आप केवल QR को स्कान करके पैसा ट्रांजिक्शन कर सकते हैं, यह safe feature हुआ, आपको mobile नमर नहीं देना पर देखा गया है, जिसकी खीमत लगबग 30,143 रूपीज दी गया है, जहां 30,143 रूपीज दिया गया है, तो बता दे नूकिया, एक्ट बहुत अच्छा फोन है कि नहीं, अभी तख पता नहीं, प्री ओडर के यह जिडी.ड़ को पे आ लिए, तो इंडिया में नूकिया में भी प्री ओडर के लिया था, तो गैरिंटी तीन लाग सो उपर एंडशेट तो बिखी जाते है, इस प्राइसिंग की साब से यह एक अच्छा वीड बजेट स्मार्ट फोन है, तो अब क्या बोलें, इसमें आपको 5.5 इंच की डिस्पे देखने को मिलेगी, स्नाइप र तो बार सो चारीज पिक्सल यो कि फुल एज़वी तो ज्यादा है, 24 मेगा पिक्सल का प्राइमरी केमरा दिया हो गाए और फर्न केमरा पको 12 मेगा पिक्सल के दिया गया है, तो के आई में और आपको 4 GB की रहे हैं और 64 GB की इंदा स्टोरेज दिया जिसको आप 1100-13 GB तक ए तो आज की टिक में रही पर समाव तो किया, अगर आपको मेरे न्यूस पसंद आया हो या वीडियो पसंद आया हो तो यूस लाइन शेयर और सब्सक्राब करना मत बुल लिएगा, क्योंकि मैं रोज आपकी ऐसे टिक्स और टेक्सल जुड़े जिजस काता रहोंगा, तो हमे